Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको designer butterfly sleeve top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने डेढ़ मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और एक मीटर मैंने अस्तर लिया हुआ है। आप अपनी पसंद से इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग अस्तर पर करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी बंद वाली साइड है। और अस्तर की जो लंबाई है वो मैंने 22 इंच की रखी है। हम मेन फैब्रिक की लंबाई 24 इंच की रखने वाले हैं। अभी ऊपर से हमें शोल्डर के लिए साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं तो शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें तीन इंच ऐड करना है सिलाई मार्जिन के लिए, क्योंकि हम दोनों साइड में इसमें कट लगाने वाले हैं इसलिए हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी बैक आर्म होल के लिए हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हमें चौदह इंच पर लगाना है। यहाँ से हम कमर का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी कमर का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें तीन इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें तीन इंच ही एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए, क्योंकि हम दोनों साइड से कट लगाने वाले हैं तो दोनों साइड से हमारा आधा आधा इंच सिलाई में चला जाएगा, इसलिए हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी हम साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है। गले की चौड़ाई हमें चार इंच की ही लेनी है और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें बोट नेक शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। ऊपर से बंद वाली साइड है इसे भी हम कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेना है और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी जैसे हमने अस्तर की कटिंग की है, बिल्कुल वैसे ही हमें मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग कर देनी है। लेकिन मेन फैब्रिक की लंबाई हमें 24 इंच की रखनी है। तो देखिए मैंने मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर दी है और मेन फैब्रिक की लंबाई मैंने 24 इंच की रखी है। नीचे से दो इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा हुआ है। अभी सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक वाला पार्ट सीधा रखना है और उसके ऊपर हम अस्तर को रखेंगे और उसके बाद हम इसके नेक पर और दोनों साइड के आर्म होल के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को रखते हुए दोनों साइड के आर्म होल पर और नेक पर हम सिलाई लगाएँगे और इसी तरह से दूसरा जो पार्ट है उसे भी हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर अस्तर को रखते हुए इसके आर्म होल और नेक पर हम सिलाई लगाएँगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगाने हैं। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो हमारा अस्तर है उसे हमें उल्टी साइड पर पलट देना है। कट लगाने के बाद हम अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे और इसके ऊपर हमें कवर सिलाई लगा देनी है। और कवर सिलाई लगाने के बाद हम इसे नीचे की साइड से अस्तर से जॉइंट कर लेंगे और अस्तर की जो बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी सिलाई लगा दी है मैंने। अभी इसमें हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे और कट लगाने के बाद जो हमारा अस्तर है उसे हमें उल्टी साइड पर पलट देना है। और पलटने के बाद हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देंगे इसके नेक पर और आर्म होल के ऊपर, दोनों साइड के आर्म होल के ऊपर। और कवर सिलाई लगाने के बाद हम इसे नीचे की साइड से भी अस्तर के साथ जॉइंट कर लेंगे और उल्टी साइड से जो अस्तर की बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। सिर्फ अस्तर की बॉर्डर को ही हमें फोल्ड करना है। तो देखिए मैंने इसके ऊपर कवर सिलाई लगा दी है आर्म होल पर भी और नेक पर भी, और इसे मैंने अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लिया है और नीचे की बॉर्डर भी मैंने फोल्ड कर ली है। तो दोनों ही पार्ट को मैंने रेडी कर लिया है। अभी कोई भी एक पार्ट को हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी इसे हम सीधा कर लेंगे और जहाँ पर हमारा शोल्डर है वहाँ पर बिल्कुल सेंटर में हमें निशान लगाना है। तो ध्यान रहे बिल्कुल सेंटर में हम एक निशान लगा लेंगे। जितना भी हमारा तीरा है उसके बिल्कुल सेंटर में हमें एक निशान लगा देना है। और जो हमने निशान लगाया है उस निशान को हमें नीचे तक एक सीधी लाइन में स्ट्रेट ड्रॉ कर लेना है। तो शोल्डर से लेकर नीचे तक हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
इस तरह से। अभी इसी तरह से सेम लाइन हम दूसरे पार्ट में भी ड्रॉ कर लेंगे। तो ध्यान रहे जो हमने सेंटर में निशान लगाया है वहाँ से ही हमें नीचे तक एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। बिल्कुल सीधी लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से हमें दोनों पार्ट में बिल्कुल सेंटर में शोल्डर से लेकर नीचे तक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और इसी तरह से जो दूसरी साइड का हमारा शोल्डर है उसके भी हम बिल्कुल सेंटर में निशान लगा लेंगे और सेंटर से लेकर नीचे तक हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस तरह से हमें दोनों ही पार्ट्स में बिल्कुल जो हमारा शोल्डर है वहाँ पर सेंटर से लेकर नीचे तक एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। दूसरे वाले पार्ट में भी हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे शोल्डर से लेकर नीचे तक। तो देखिए इस तरह से मैंने दोनों साइड में लाइन ड्रॉ कर ली है। अभी जहाँ तक भी आपको स्लीव लगानी है वहाँ तक आपको निशान लगाना होगा। तो मैं चौदह इंच तक इसमें स्लीव लगाने वाली हूँ। आप चाहे तो नीचे तक भी स्लीव लगा सकते हैं। तो जहाँ तक भी आपको स्लीव लगानी है वहाँ तक आपको एक निशान लगा लेना है। तो मैंने चौदह इंच पर निशान लगाया है। तो शोल्डर से लेकर चौदह इंच तक हम एक निशान लगा लेंगे और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हमें चौदह इंच तक एक निशान लगा लेना है। शोल्डर से लेकर हमें चौदह इंच तक एक निशान लगाना है। तो यहाँ तक ही हम स्लीव अटैच करने वाले हैं। और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम शोल्डर से लेकर चौदह इंच तक एक निशान लगा लेंगे। दोनों ही साइड में हमें शोल्डर से लेकर चौदह इंच तक एक निशान लगा लेना है। अभी जो हमने निशान लगाया है उसका हमें मेजरमेंट ले लेना होगा, क्योंकि वहाँ तक हम स्लीव लगाने वाले हैं। तो जहाँ पर हमारा पहला वाला पार्ट है वहाँ से लेकर दूसरे वाले पार्ट तक हमने जो निशान लगाया है उसका हम मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये अट्ठाईस इंच का आ रहा है। अभी जो हमने दोनों साइड में लाइन ड्रॉ की है उसे हमें कट कर लेना है। तो ध्यान रहे जो हमने लाइन बनाई है उसके ऊपर ही हमें कट लगाना है। इस तरह से हमारे तीनों ही पार्ट्स अलग हो जाएंगे। दूसरे साइड पर जो हमने लाइन बनाई है उसके ऊपर भी हमें कट लगा देना है। तो देखिए इस तरह से हमारे तीनों पार्ट अलग हो चुके हैं। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये बचा हुआ आधा मीटर फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हमें फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो ये हमारा डबल फोल्ड हो जाएगा। एक साइड इसकी बंद वाली साइड है और एक साइड इसकी खुली हुई साइड है। उसके बाद हम इसे इस तरह से चौड़ाई में एक बार फिर से फोल्ड कर लेंगे। तो ऊपर की साइड इसकी बंद वाली साइड है और जो मेरी साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है।
तो फैब्रिक को हमें इसी तरह से फोल्ड करना है। तो ध्यान रहे, खुली वाली साइड अपनी तरफ होनी चाहिए और बंद वाली साइड ऊपर की तरफ होनी चाहिए। इसी तरह से हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके बिछाना होगा, आपको ये ध्यान रखना है। उसके बाद जो हमारा 28 इंच का मेजरमेंट आया था उसे हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो इंची टेप को हम एक बार इस तरह से फोल्ड कर लेंगे तो 28 का हमें दूसरा भाग निकालना है, तो ये 14 इंच होता है। तो हमें 14 इंच पर निशान लगाना है। तो ध्यान रहे जहाँ से हमारी खुली हुई साइड है वहाँ से हमें 14 इंच पर एक निशान लगा देना है। सो फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है खुली हुई साइड से ही हमें 14 इंच पर निशान लगाना है। ये स्लीव की चौड़ाई रहेगी। अभी स्लीव की जो लंबाई है वो मैंने साढ़े नौ इंच की रखी है, आधा इंच हमारा फोल्डिंग में जाएगा तो ये 9 इंच की रेडी होगी। आप स्लीव की लंबाई ज़्यादा भी रख सकते हैं तो आपको ज़्यादा फैब्रिक लेना होगा। अभी हमें इंची टेप को इस तरह से कोने से पकड़ते हुए एक और निशान साढ़े नौ इंच पर लगा देना है इस तरह से। अभी जहाँ तक हमने 14 इंच पर निशान लगाया है वहाँ तक हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है राउंड शेप देते हुए। तो इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने राउंड शेप ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये हमारी दो स्लीव निकल कर आई है, आप देख सकते हैं। अभी इसे हम खोलेंगे तो इसका शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ये हमारी दोनों ही स्लीव का शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी जो हमारा नीचे वाला राउंड वाला पार्ट है उसके ऊपर आपको स्टिच ही करवानी होगी। स्टिच करवाएंगे तो ही इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप चाहे तो इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इसमें स्टिच ही करवाइएगा। और इसी तरह से दूसरी जो स्लीव है उसकी बॉर्डर को भी हम पहले फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए अभी के लिए मैंने इसे फोल्ड कर लिया है, बाद में मैं इसमें स्टिच लगवा लूँगी दोनों ही स्लीव की बॉर्डर को। अभी हमें स्लीव को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और जो सेंटर में हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। स्लीव के बिल्कुल सेंटर में हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे दोनों ही स्लीव के। अभी जो हमारे कटिंग किए हुए तीनों पार्ट्स है उसे हमें इस तरह से खोलते हुए रख देना है और ध्यान रहे हमारा शोल्डर से शोल्डर बिल्कुल मिलना चाहिए। उसके बाद जो हमने स्लीव के सेंटर में कट लगाया था उसे हमें बिल्कुल शोल्डर के सेंटर में रख देना है और जो हमारा बीच वाला पार्ट है उसके ऊपर हमें स्लीव को उल्टा रखना है और साइड वाला पार्ट है उसे भी हमें शोल्डर से शोल्डर मिलाते हुए इस तरह से स्लीव के ऊपर ही उल्टा रख देना है।
तो ध्यान से हमें जो दूसरा पार्ट है उसे भी उल्टा रखते हुए इसमें हमें सिलाई लगा देनी है ऊपर से लेकर नीचे तक। और इसी तरह से जो दूसरी साइड की स्लीव है उसे भी हमें उल्टा रखना है। और जो हमने सेंटर में कट लगाया है वो बिल्कुल हमारे शोल्डर के ऊपर होना चाहिए। और जो साइड वाला पार्ट है उसे हम उल्टा रखेंगे और शोल्डर से शोल्डर को मिलाते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है ऊपर से लेकर नीचे तक। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है ऊपर से लेकर नीचे तक और ये स्लीव हमारी जॉइंट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। कहीं से भी इसके धागे नहीं निकले हैं, बिल्कुल इजीली इसे हमने जॉइंट कर लिया है। और इसी तरह से हमारी दूसरी स्लीव भी जॉइंट हो चुकी है, आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग इसकी नज़र आ रही है। अभी दोनों ही स्लीव को हमें इस तरह से अंदर की तरफ डाल लेना है और टॉप पार्ट को हमें उल्टा कर लेना है। और उल्टा करने के बाद हमें साइड से दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है। तो इसीलिए हमने तीन इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ था। दोनों साइड से हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो मेन फैब्रिक की नीचे वाली बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी इसके ऊपर हम रोज़ फ्लावर्स अटैच करेंगे तो उसके लिए मैंने ये दो स्ट्रिप कट की हुई है और एक की चौड़ाई मैंने चार इंच की रखी है और एक की चौड़ाई मैंने तीन इंच की रखी है और इसकी जो लंबाई है वो कम से कम हमें दस से बारह इंच तक की रखनी है। अभी सबसे पहले हम पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और बिल्कुल किनारे पर हमें इसमें एक सिलाई लगा देनी है। तो दोनों ही पट्टियों के बिल्कुल किनारे पर हमें सिलाई लगानी है। ध्यान से आपको बिल्कुल किनारे पर ही सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हमें इसमें इस तरह से प्लेट्स लगानी है और प्लेट्स लगाते हुए हमें किनारे पर ही सिलाई लगानी है। तो जितनी भी आपकी प्लेट्स एडजस्ट होती है उतनी आपको प्लेट्स लगाते जाना है और किनारे पर ही हमें सिलाई लगाते जाना है। सेंटर में हमें सिलाई नहीं लगानी है, किनारे पर ही हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इस पट्टी की किनारे पर प्लेट्स लगाते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी आपको रोज़ कैसे बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो बिल्कुल सिंपल तरीका है, जो नीचे वाली साइड है उसे हमें इस तरह से राउंड राउंड घुमाते जाना है। तो ऊपर की साइड ये अपने आप ही हमारा रोज़ बनते जाएगा। उसके बाद इसकी किनारे को हम फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हमें नीडल और थ्रेड की मदद से टाके लगा देने हैं और इसे हमें टॉप के ऊपर अटैच कर लेना है। तो देखिए मैंने दोनों ही फ्लावर को टॉप के ऊपर लगा लिया है और इसी के साथ ही हमारा designer butterfly sleeve top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.